हेलो गाइज गाइज आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि व्हाट्सएप का जो हमारा अकाउंट होता है उस अकाउंट को हम किस तरह से परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। हमारे पास दो दो या तीन तीन सिम्स होते हैं और उन सारे सिम से हम जो है व्हाट्सएप पर अलग अलग अकाउंट क्रिएट कर देते हैं, लेकिन वो जो अकाउंट होते हैं हम ज़्यादा यूज़ नहीं करते। तो आज की इस वीडियो में देखेंगे कि किस तरह से हम व्हाट्सएप का जो अकाउंट हमारे काम का नहीं है उसे परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। तो व्हाट्सएप अकाउंट डिलीट करने के लिए आपको सबसे पहले व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है। जिस नंबर से आपने अकाउंट बनाया है उस अकाउंट को आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर तीन डॉट्स दिखेंगे, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको अकाउंट का एक ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलता है, यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद सबसे नीचे आपको डिलीट my account का जो ऑप्शन है वो देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ जो है नोट्स देखने को मिल रही है। अगर आप अकाउंट डिलीट करते हो तो आपकी पूरी हिस्ट्री, व्हाट्सएप चैट, मैसेजेस पूरे इरेज हो जाएंगे, ये आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिलेगा। तो आप अगर चाहे तो ये सारी चीज़ें पढ़ सकते हो, या तो फिर आपको अकाउंट डिलीट करना है परमानेंटली तो आपको यहाँ पर आपका जो नंबर है, मोबाइल नंबर, वो डाल देना है जिस मोबाइल नंबर से आपने ये अकाउंट बनाया है। तो यहाँ पर जो है मैं मेरा मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर जो है मैंने मोबाइल नंबर डाल दिया है। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पर डिलीट my account का जो ऑप्शन है इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे और यहाँ पर एक रीज़न सिलेक्ट करने को बोल रहा है कि आप क्यों ये अकाउंट जो है डिलीट करना चाहते हो। तो यहाँ पर आप कोई भी एक रीज़न जो है सिलेक्ट कर सकते हो। मैं यहाँ पर जो पहला वाला रीज़न है I am changing my device, तो इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ और डिलीट my account पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर फिर से एक वार्निंग जो है proceed to delete your account की आ रही है। हम यहाँ पर डिलीट my account पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका जो व्हाट्सएप अकाउंट है परमानेंटली डिलीट अब हो चुका है। आपको अगर फिर से अकाउंट क्रिएट करना है तो आप फिर से यहाँ से अकाउंट क्लियर कर सकते हो। तो ये जो है ये अकाउंट अब जो है परमानेंटली डिलीट हो चुका है। अगर आपके जो फ्रेंड्स है उनका कोई ग्रुप है उसमें आप ऐड हो तो वहाँ से भी आप डिलीट हो चुके हो और कोई भी आपका फ्रेंड या फैमिली मेम्बर अब आपके इस अकाउंट में आपको मैसेज सेंड या रिसीव नहीं कर सकता। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है अपने व्हाट्सएप का जो अकाउंट है परमानेंटली डिलीट कर सकते हो। तो उम्मीद है ये जो छोटी सी वीडियो है आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। बहुत ही जल्द मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।